नमस्कार दोस्तों, बाईस दिसंबर दो हज़ार बीस के daily current affairs burning news discussion में आपका स्वागत है। पहली news, laws to keep checks controls over private hospitals mooted. देखिए यहां पे standing committee on home affairs ने क्या बोला, एक कॉम्प्रिहेंसिव पब्लिक हेल्थ एक्ट होना चाहिए जिसमें सूटेबल लीगल प्रोविजंस हो, ताकि प्राइवेट हॉस्पिटल्स जिस तरीके की एक्टिविटीज इन्वॉल्व जिस तरीके की एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं पैंडेमिक के दौरान, उनके ऊपर कुछ चेक और कंट्रोल लाया जा सके। मैं थोड़ा सा मार्कर बदल लेता हूँ, थोड़ा सा ज्यादा डार्क है। हाँ, यहाँ पे कुछ ऐसी रिपोर्ट्स निकल के आ रही हैं कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जो बेड कोविड नाइनटीन पेशेंट्स के लिए रिजर्व थे, इनको बहुत ज्यादा रेट्स पे बेचा गया। तो यहां पे ये कमेटी क्या बोल रही है कि भाई लोगों की मजबूरी का फायदा उठा के ये प्राइवेट हॉस्पिटल्स पैसा कमा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं एक बहुत ही strong comprehensive public health act की जरूरत है, जहां पे नेशनल लेवल पे सूटेबल लीगल प्रोविजंस हो, और इन लीगल प्रोविजंस के चलते अगर कोई रिपोर्ट आती है किसी प्राइवेट हॉस्पिटल के अगेंस्ट में कि भाई ये लोग शोषण कर रहे हैं पेशेंट्स का, गलत दाम उनसे चार्ज कर रहे हैं, तो उनके ऊपर कुछ चेक्स एंड बैलेंसेस लगाए जा सके, उनके ऊपर फाइन पेनल्टी लगाई जा सके। फिर यह भी सुनने में आ रहा है कि जो बड़े बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं ये कहीं ना कहीं ब्लैक मार्केटिंग ऑफ मेडिसिन में इन्वॉल्व हैं। देखिए हुआ ये था दोस्तों, अभी प्राइवेट हॉस्पिटल्स ही नहीं इन्वॉल्व थे ब्लैक मार्केटिंग ऑफ मेडिसिन में, बहुत से और फैक्टर्स थे ब्लैक मार्केटिंग ऑफ मेडिसिन में। शुरुआत में जब कोविड नाइनटीन का पैंडेमिक फैला उस समय पे ज्यादा आइडिया था नहीं कि कौन सी दवाइयां ज्यादा इफेक्टिव हैं कोविड नाइनटीन को ट्रीट करने में। तो कोविड नाइनटीन के लिए हॉस्पिटल्स में क्या हो रहा था ये तो हमको पता ही था। पांच दिन के दो लाख के बिल, आठ दिन के चार लाख के, पांच लाख के बिल, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। दिल्ली में तो मैं खुद के एक इंस्टेंस को जानता हूं जहां पे तेरह दिन के लिए सात लाख का बिल बनाया गया। तो इस प्रकार के इंस्टेंसेस कॉमन थे। तो प्राइवेट हॉस्पिटल तो लूट ही रहे थे, उसके साथ साथ ब्लैक मार्केटिंग चल रही थी मेडिसिन की। शुरुआत में कोविड नाइनटीन की कोई वैक्सीन तो थी नहीं, तो जो बुखार की दवाइयां थी जैसे कि पैरासीटामोल और, और तीन चार दवाइयां थी जो कि बेसिकली इमरजेंसी बुखार के ट्रीटमेंट में दे दी जाती थी, क्योंकि कुछ और नहीं था तो ये दवाइयां दी जा रही थी। तो उन दवाइयों के दाम भी इलीगल तरीके से मार्केट में बढ़ रहे थे, क्योंकि एकदम से उन दवाइयों की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। तो इसलिए सरकार ने बोला है कि आगे आने वाले समय में अगर कोई पैंडेमिक आता है या ये कोरोना का पैंडेमिक ही और खतरनाक हो जाता है, तो एक comprehensive public health act exist करना चाहिए। ये कॉम्प्रिहेंसिव पब्लिक हेल्थ एक्ट इन लोगों के ऊपर, ये प्राइवेट प्लेयर्स जो कि लोगों को लूटते हैं हेल्थ के नाम पे, इनके ऊपर एक चेक की तरह काम करेगा। उसके साथ साथ ये standing committee on home affairs क्या बोल रही है कि गवर्नमेंट को रेगुलरली प्रोएक्टिव होनी चाहिए, अवेयरनेस कैंपेन फैलाया चलना चाहिए ताकि लोग पैनिक में आके, ठीक है, मेडिसिन को प्रॉपर तरीके से, एक तो मेडिसिन को बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव दाम पे ना खरीदा जाए, क्योंकि ब्लैक मार्केट में मेडिसिन प्रिंटेड दाम से ज्यादा दाम पे बिकती है। दूसरी बात, रीपर्पस्ड मेडिसिन बेची जाती हैं।
सबसे पहली बात तो अवेयरनेस कैंपेन चलाना चाहिए cheaper and effective repurpose medicine के लिए, जो कि अफोर्डेबल दाम पे सरकार अवेलेबल करवा रही है लोगों को। लोग उसी मेडिसिन को ब्लैक मार्केट में ज्यादा दाम पे ना खरीदें और गवर्नमेंट लोगों के अंदर ये अवेयरनेस फैलाए कि आप लोगों को उल्लू बनाया जा रहा है डरा के, तो उल्लू मत बनिए, गवर्नमेंट के नॉर्म्स के हिसाब से चलिए और अगर आपका शोषण हो रहा है, ज्यादा पैसे मांगे जा रहे हैं, तो उसको रिपोर्ट करिए गवर्नमेंटल अथॉरिटीज को। उसके साथ साथ यह भी बोला गया कि जब कोविड नाइनटीन इन्फेक्शन फैलना शुरू हुआ तो जिन लोगों ने मेडिकल इंश्योरेंस खरीद रखे थे उनको मेडिकल इंश्योरेंस का क्लेम नहीं मिल रहा था, क्योंकि कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक से पहले जो मेडिकल इंश्योरेंस बिके थे वहां पे प्राइवेट कंपनीज ने अपने हाथ खड़े कर दिए, बोला कि भैया देखिए आपके इंश्योरेंस में कोविड नाइनटीन इंक्लूडेड नहीं है। तो भाई लोगों की समझ में नहीं आया, जो लोगों ने हजारों रुपए लाखों रुपए खत्म करके मेडिकल इंश्योरेंस खरीद रखे थे उनको कोई इंश्योरेंस क्लेम मिला ही नहीं। तो यहां पे सरकार ने यह भी बोला कि भाई एक रेगुलेटरी ओवरसाइट जरूरी है कि एक तो ज्यादा पैसा चार्ज किया जा रहा है, दूसरी बात जब इंश्योरेंस खरीद रखा है पर्सन ने ऑल इंक्लूसिव तो उसको इंश्योरेंस क्लेम क्यों नहीं दिया जा रहा प्राइवेट हॉस्पिटल्स के द्वारा। प्लस यहां पे standing committee on home affairs ने नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की तारीफ की है। इसने जिस तरीके से कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक को हैंडल किया है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स को, गाइडलाइंस को, अवेयरनेस जनरेशन को फैलाया है ग्राउंड लेवल पे, इसके लिए एन डी एम ए की तारीफ की गई है। जनरल स्टडीज पेपर टू में काम आएगा। एन डी एम ए ने इस प्रकार का पैंडेमिक पहले कभी हैंडल नहीं किया, ये पहली बार है कि इस प्रकार का इतना डेंजरस पैंडेमिक पूरी ह्यूमैनिटी के सामने आया है और कहीं ना कहीं एन डी एम ए ने बड़ा जबरदस्त तरीके से रिस्पॉन्स किया है। नेक्स्ट न्यूज है, अच्छा वीडियो पे लाइक का बटन जरूर कर दीजिए दोस्तों, कमेंट कर दीजिए, एक लाइक और कमेंट कर देंगे वीडियो का एंगेजमेंट बढ़ जाएगा, इससे मेरी वीडियोस को यूट्यूब ज्यादा रिकमेंड करेगा। Next, first entry exit point for visitors in Himalaya. देखिए भाई यहां पे बात यह हो रही है कि हिमालय में बहुत सारे सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन ऐसे बोल रहे हैं कि बाहर टूरिज्म के नाम पे लोग मेघालय के अंदर आते हैं और फिर वो मेघालय में सेटल हो जाते हैं, मेघालय छोड़ के ही नहीं जाते हैं। तो यहां पे पहली बात तो जो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर है मेघालय के प्रेस्टोंग तिनसोंग, उन्होंने एक first ever entry exit point बनाया है विजिटर्स और टूरिस्ट्स के लिए मेघालय के अंदर। और यह बोला जा रहा है कि भैया इनर लाइन परमिट को बहुत तेजी से आप मेघालय में इंप्लीमेंट करिए। सबसे पहले तो आपको समझना पड़ेगा इनर लाइन परमिट क्या होता है। इनर लाइन परमिट के ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं। देखिए कुछ समय पहले आसाम और मिजोरम में बॉर्डर क्लैशेस हुए थे, मैंने वहां पे आपको इनर लाइन परमिट और बी ई एफ आर समझाया था, यानी कि Bengal eastern frontier regulation act समझाया था। तो पहली बात तो ये वीडियो देख लीजिए कि इनर लाइन परमिट मेरे नाम के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको ये वीडियो मिल जाएगी। काफी नॉलेजफुल वीडियो है, आपके काम की चीजें यहां समझ में आ जाएंगी। अगर एक भाषा में बात की जाए, एक लाइन में बात की जाए, तो इनर लाइन परमिट जो नॉर्थ ईस्ट के ट्राइबल पॉपुलेटेड हिल एरियाज हैं उनको प्लेन से अलग करता है।
तो मतलब इनर लाइन परमिट केवल उन इलाकों में लगाया गया जहां पे पहली बात तो हिल की टोपोलॉजी थी, दूसरी बात ट्राइब्स रहती थी, तो वो प्लेन एरिया से अलग थे, तो इनर लाइन परमिट लगा दिया गया। अभी के लिए इनर लाइन परमिट में अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर आता है। बोला जा रहा है कि मेघालय को इसमें जोड़ा जाएगा। तो ये जो बंगाल ईस्टर्न फ्रंटियर रेगुलेशन था जिसके थ्रू इनर लाइन परमिट आया गया, उस समय पे ब्रिटिश राज के दौरान कोई भी फॉरेन सिटीजन या फिर इंडियन सब कॉन्टिनेंट का कोई दूसरा British subject in inner line permit वाले इलाकों में बिना परमिशन के नहीं घुस सकता था। बाद में जब इंडियन गवर्नमेंट ने आजादी मिली तो I L P system में ब्रिटिश सब्जेक्ट्स की जगह सिटीजन्स ऑफ इंडिया डाल दिया। तो भैया अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम, यहाँ पे इनर लाइन परमिट रहता है, अगर आपको जाना है तो आपको परमिट मिल जाएगा, आप परमिट आराम से मिल जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो कहीं ना कहीं मेघालय में भी इनर लाइन परमिट लगाने की बात हो रही, चूंकि वहां पे भी हिल टोपोलॉजी है और वहां पे भी ट्राइबल पीपल है। और कहीं ना कहीं अगर आपको मेघालय जाना है घूमने के लिए तो भाई एक डेडिकेटेड ऐप बनाई गई मेघालय टूरिज्म के द्वारा। उस ऐप पे आपको अपने आप को रजिस्टर करना पड़ेगा, आपको अपने पहले दिन की होटल बुकिंग्स बतानी पड़ेंगी, आपको ये बताना पड़ेगा कि आप कितने दिन के लिए मेघालय में आ रहे हो, आपको अपना फोटो आइडेंटिटी प्रूफ वहां पे अपलोड करना पड़ेगा। कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप घूमने जा सकते हैं। बस ये सारे स्टेप्स लिए क्यों जा रहे हैं, ताकि मेघालय की सरकार को पता हो कि आप एज अ टूरिस्ट मेघालय में आए थे और फिर चले गए। तो इससे जो इलीगल माइग्रेशन हो रहा है ना मेघालय के अंदर, वो रोका जा सकता है। और जो जेन्युइन टूरिस्ट हैं, जो सच में मेघालय सिर्फ घूमने जा रहे हैं, उनको प्रॉब्लम नहीं होगी। क्योंकि होता ही है कि टूरिज्म के नाम पे लोग जाते हैं और फिर मेघालय छोड़ते नहीं, उसके चलते बाकी टूरिस्ट जो सच में घूमने जाते हैं उनको प्रॉब्लम होती है। तो एक ऐप बनाया गया कि टूरिस्ट भाई वहां पे जाएं, घूमे, वापस आ जाएं और जो इलीगल माइग्रेशन है मेघालय के अंदर उसको रोका जा सके। जनरल स्टडीज पेपर टू में चीज आपको काम आएगी। फिर थर्ड पे आ जाते हैं। रिसेंटली एक रेयर कॉस्मिक इवेंट देखने को मिला है जहां पे जुपिटर और सैटर्न एक दूसरे के इतने पास आ गए कि बिल्कुल पास नजर आ रहे थे। इसको बोला जाता है ग्रेट कंजंक्शन। पिछली बार अभी से ग्रेट कंजंक्शन कब हुआ था? सोलह सौ तेईस में हुआ था। सोलह सौ तेईस से पहले कब हुआ था? बारह सौ छब्बीस में हुआ था। इस ग्रेट कंजंक्शन के थ्रू होता ही है दोस्तों कि आपको लगेगा कि सैटर्न और जुपिटर एक दूसरे के बहुत पास आ गए हैं और ये दोनों केवल एक ब्राइट स्टार बन गए हैं। मतलब सैटर्न और जुपिटर इतना एक दूसरे के पास आ जाते हैं, हमको लगता है कि भाई बिल्कुल ही पास आ गए हैं, बट एक्चुअली में वो एक दूसरे से मिलियंस ऑफ माइल दूर होते हैं। इक्कीस दिसंबर को ये इवेंट दुनिया भर में लोगों ने देखा है, नेकेड आई से भी लोगों ने देखा है। ये एक दूसरे के इतने पास आ गए थे, हालांकि यहां से ये पास लग रहे थे, एक्चुअली में वो मिलियंस ऑफ माइल्स दूर थे एक दूसरे से। बट जो लोग देख रहे थे पृथ्वी से, उनको देख के लगा कि सैटर्न और जुपिटर एक दूसरे के बहुत पास आ गए। तो जो लोग नेकेड आई से देख रहे थे उनको भी थोड़ा बहुत क्लियर हो रहा था, और अगर आप टेलीस्कोप से देखेंगे तो आपको ज्यादा आइडिया लगेगा कि हाँ भाई बिल्कुल दिख रहा है। तो the event is visible to the naked eye as well, though those with the telescope would have enjoyed a better view. Last time ऐसा ग्रेट कंजंक्शन हुआ था सोलह सौ तेईस में, उससे पहले बारह सौ छब्बीस में हुआ था। इस ग्रेट कंजंक्शन को क्रिसमस स्टार भी बोला जाता है। ठीक है भाई, फॉर्चुनेटली ऐसा बोला जा रहा है, या फिर कोइंसिडेंटली बोलना चाहिए, फॉर्चुनेटली मैं गलत बोल रहा हूं, कोइंसिडेंटली बोलना चाहिए, इस दिन विंटर सोल्स्टिस था। विंटर सोल्स्टिस के दिन होता क्या है कि जो सन होता है ना वो बिल्कुल वर्टिकली अबव होता है किसके, ट्रॉपिक ऑफ केप्रिकॉर्न के। तो आपको नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ऐसा नजर आएगा कि भैया सन सबसे पास में है। तो जब विंटर सोल्स्टिस होगा यानी कि Tropic of Capricorn, southern hemisphere में जो ट्रॉपिक ऑफ केप्रिकॉर्न है उसके वर्टिकली अबव होता है सन। तो इस समय पे अगर आप साउदर्न हेमिस्फीयर में चले जाएंगे तो गर्मी पड़ रही होगी। ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया जाइए, इस समय गर्मी पड़ रही है, और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में इंडिया इंडिया में इस समय पे सर्दी पड़ रही है। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के स्काई में इस समय पे सन सबसे नीचे नजर आएगा क्योंकि वो सबसे ज्यादा दूर है। तो वहीं पे साउदर्न हेमिस्फीयर में जो सन है वो सीधे सीधे ट्रॉपिक ऑफ केप्रिकॉर्न के ऊपर था। तो विंटर सोल्स्टिस था इक्कीस दिसंबर को। ये एक कांस्टेंट है विंटर सोल्स्टिस के फिनोमिना का और ये सैटर्न और जुपिटर के पास आने के फिनोमिना का आपस में कोई कोरिलेशन नहीं है, it is just a coincidence. तो ये जो ग्रेट कंजंक्शन है ना, this is very important for U P S C prelims और पीसीएस और किसी भी प्रकार के एग्जाम के लिए। ग्रेट कंजंक्शन में आपसे पूछा जा सकता है कि वो कौन से दो प्लैनेट्स हैं जिनका कंजंक्शन हुआ है, तो सैटर्न और जुपिटर का कंजंक्शन हुआ है। इंडिया सॉरी दुनिया से जब आप देख रहे हो तो एक दूसरे के पास नजर आ रहे थे, एक्चुअली में वो एक दूसरे से मिलियंस ऑफ माइल्स दूर थे। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में awareness in the field of space में ये चीज आपको काम आएगी। और आज की आखिरी news, government looks to advance twenty percent ethanol blending with petrol. देखिए गवर्नमेंट ने दो डेडलाइन बना रखी है। गवर्नमेंट की डेडलाइन क्या थी कि भाई दो हज़ार बाईस तक जो इथेनॉल ब्लेंडिंग है पेट्रोल में उसको हम दस प्रतिशत लेके जाएंगे और दो हज़ार तीस तक इसको बीस प्रतिशत लेके जाएंगे। इथेनॉल ब्लेंडिंग पेट्रोल में होती क्यों है? इथेनॉल ब्लेंडिंग पेट्रोल में इसलिए होती है दोस्तों जिससे ये जो एमिशंस हैं आपके, इन एमिशंस को कंट्रोल किया जा सके। इन्वायरमेंटल कंसर्न है, crude oil, fossil oil fuel burning की वजह से बहुत सारा धुआं निकलता है। तो भाई होगा ये कि देखिए गैसोलीन यानी पेट्रोल, पेट्रोल में अगर आप इथेनॉल मिला देते हो कुछ लेवल तक, तो भाई पेट्रोल का जो एग्जॉस्ट होता है कि व्हीकल में आपने पेट्रोल इस्तेमाल किया और उसके बाद जो बाहर एग्जॉस्ट निकलता है ना, धुआं निकलता है, उस धुएं में सल्फर कंटेंट कम होता है। तो कहीं ना कहीं कुछ परसेंटेज तक, बीस परसेंटेज तक अगर आप गैसोलीन में इथेनॉल मिला देते हो तो ओवरऑल उसकी जो कैलोरीफिक वैल्यू है फ्यूल की, जो फ्यूल की एफिशिएंसी है वो कम नहीं होती है, लेकिन पॉल्यूशन जो गंदा है, पॉल्यूशन की गंदगी जरूर कम हो जाती है। तो भाई यही यहां पे सरकार कह रही थी, कह रही है कि दो हज़ार तीस तक जो हमारा टारगेट था कि हम बीस परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग करेंगे पेट्रोल पे, इस टारगेट को हम थोड़ा आगे ला रहे हैं। अब हम कोशिश करेंगे कि इथेनॉल ब्लेंडिंग इन पेट्रोल दो हज़ार पच्चीस तक की जाए या दो हज़ार तेईस तक की जाए। और इसीलिए हम शुगर मिल्स को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि जो भी आप एक्सेस शुगर केन प्रोड्यूस कर रहे हो, अब इंडिया में चीनी का तो एक्सेस प्रोडक्शन वैसे ही है, हमारी चीनी की रिक्वायरमेंट्स पूरी है, एक्सपोर्ट हो रहा है चीनी का, तो जो एक्सेस चीनी है उसको भाई आप इथेनॉल में कन्वर्ट करो और ये इथेनॉल पेट्रोल में ब्लेंड किया जाएगा। तो भाई सीधी सीधी बात है कि बीस परसेंट हम ब्लेंडिंग पहुंचाएंगे तो जिससे हमारे जो क्रूड ऑयल का जो एग्जॉस्ट फ्यूम्स निकल रहे हैं वो कम क्वालिटेड होंगे। तो इन्वायरमेंटल नॉर्म्स और पेरिस एग्रीमेंट के टारगेट्स को मीट करने में ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। इंडिया ने टारगेट बनाया था दो हज़ार बाईस तक दस परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग का, लेकिन दो हज़ार उन्नीस तक हम लोग केवल पांच पॉइंट छह परसेंट ऑफ इथेनॉल ब्लेंडिंग कर पाए हैं। इसके लिए दो और प्रोग्राम चलाए गए इंडिया में। एक है national biofuel coordination committee. National biofuel coordination committee क्या बोल रही है कि जो सरप्लस राइस प्रोडक्शन है इंडिया में, वो सरप्लस राइस प्रोडक्शन जो कि इस समय पे फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया अपने पास मेंटेन कर रहा है, और राइस में भी दोस्तों दो प्रकार के राइस होते हैं, एक जो खाया जा सकता है और एक बिल्कुल कोर्स होता है जिसको खाना मुश्किल होता है, वो बहुत सस्ता बिकता है, उसको गरीब लोग खरीदते हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे देश का गरीब किसान जो उस राइस को पैदा कर रहा है वो उस कोर्स राइस को खाता है। आप लोगों ने में से मैक्सिमम लोगों ने वो कोर्स राइस नहीं खाया होता, उसमें स्वाद ही नहीं होता है। तो ये जो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के पास जो एक्सेस राइस है, इस एक्सेस राइस को इथेनॉल में कन्वर्ट किया जाएगा। इस इथेनॉल का प्रयोग किया जाएगा अल्कोहल बेस्ड हैंड सैनिटाइजर को बनाने में और पेट्रोल ब्लेंडिंग में। ये बोला किसने? नेशनल बायोफ्यूल कोऑर्डिनेशन कमेटी ने। और जो इथेनॉल ब्लेंडेड प्रोग्राम है इसको दो हज़ार तीन में लॉन्च किया गया था ताकि पेट्रोल में इथेनॉल मिलाया जाए। टारगेट रखा गया था बीस percent of ethanol blending by दो हज़ार बीस, लेकिन दो हज़ार तीस, लेकिन अब यह कहा जा रहा है कि दो हज़ार तेईस से दो हज़ार पच्चीस तक इस टारगेट को पूरा किया जाएगा। और इसके लिए फार्मर्स को रिम्यूनरेशन भी दिया जाएगा। क्योंकि शुगर केन तो फार्मर ही पैदा कर रहे हैं, तो उस शुगर केन से अगर इथेनॉल बनाना है तो कहीं ना कहीं फार्मर्स को आपको एक पुश देना पड़ेगा कि वो एथेनॉल पैदा करें। शुगर मिल्स को आपको पुश देना पड़ेगा कि इथेनॉल पैदा करें। M A E Q quota के साथ कुछ और बेनिफिट्स देने पड़ेंगे इथेनॉल के प्रोडक्शन के लिए। तो ये सब बातें यहाँ पे दोस्तों बताई जा रही है। जनरल स्टडीज पेपर टू में ये चीज आपको काम आएगी, governmental policies and interventions for development in various sectors. So thank you for watching friends. आज का newspaper current affairs analysis यहाँ खत्म होता है। Have a great day. अगर आपको लगता है कि मेरे वीडियोस में कुछ इंप्रूवमेंट की जरूरत है, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए।